हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 10.1 का Question number 4। तो Question number 4 क्या कहता है, what is the length of the wooden strip required to frame a photograph of length and breadth 32 centimetre and 21 centimetre respectively. Respectively का मतलब ये है कि जैसे लेंथ पहले दे रखी है तो ये जो पहले वाला नंबर दे रखा है ये लेंथ है, और ब्रेथ बाद में दे रखी है तो ये जो सेकेंड नंबर पर दे रखा है ये ब्रेथ है। अब यहाँ पे कहता क्या है कि हमें कोई फोटो दे रखा है, हम मान लेते हैं ये फोटो है, ठीक है, यहाँ पे ये हमारी कोई पेंटिंग है, ठीक है। अब इसको फ्रेम करवाना है, तो जब फ्रेम करते हैं ना तो यहाँ पे इसके कॉर्नर पे हम जो वुड की स्ट्रिप है ना उसको ठोक देते हैं। तो हमसे पूछ रहा है कि वो कितनी स्ट्रिप्स की जो है रिक्वायरमेंट है। अब यहाँ पे लेंथ जो है वो दे रखी है 32 सेंटीमीटर, ब्रेथ जो है वो 21 सेंटीमीटर दे रखी है। तो ये हमारा क्या है, एक रेक्टेंगुलर फिगर है, और रेक्टेंगल का Perimeter हम फाइंड आउट करना जानते हैं, तो उसी का हम इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे सॉल्यूशन लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे wooden strip is equals to, required भी लिख लेते हैं, required is equals to 2 into length plus breadth. तो यहाँ पे लिखेंगे 2 को ऐसे ही लिख देंगे, लेंथ हमारी क्या दे रखी है 32 सेंटीमीटर और ब्रेथ दे रखी है 21 सेंटीमीटर। इन दोनों को हम ऐड करेंगे, 2 को ऐसे ही लिखा रहने देते हैं, 2 प्लस 1 3 हो जाएगा, 3 प्लस 2 5 हो जाएगा सेंटीमीटर। और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, 2 3 जा 6, 2 5 जा 10, 106 सेंटीमीटर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।